जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से एक बहुत ही बड़ा रिक्रूटमेंट जारी कर दिया गया। लगातार लंबे समय से अभ्यर्थियों को इंतजार था कि coast guard, Indian coast guard का नया रिक्रूटमेंट कब तक आएगा। दोस्तों, इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियली साइट पे। अगर आप भी एक दसवीं पास और इंडियन नेवी में भर्ती होना चाहते हो कोस्ट गार्ड के रूप में, तो दोस्तों इससे बड़ा मौका आपको फिर नहीं मिलने वाला। जी हाँ दोस्तों, बहुत लंबे समय के बाद में इतना अच्छा मौका आपके सामने आया। इस वीडियो में दोस्तों उसी के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे ऑफिशियली नोटिफिकेशन के साथ में कब से आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे, आपकी लास्ट डेट क्या होगी, साथ ही इस बार का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस प्रकार रहने वाला है, कितनी आपकी वैकेंसी है और कहां कहां पर आपके एग्जाम सेंटर होंगे। दोस्तों पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताएंगे। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको आगे आने वाले इंडियन कोस्ट गार्ड के हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। साथ में दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बता दें कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं। तो चलो दोस्तों देखते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो ऑफिशियली नोटिफिकेशन हमने ओपन कर लिया। सबसे पहले मैं आपको डेट बता देता हूँ, उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण अपडेट आपको बताता हूँ। Join Indian coast guard ministry of defence. जी हाँ दोस्तों, कोस्ट गार्ड भी आपके इंडियन नेवी की तरह मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में ही आती है। वही बात करें तो एज नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए दसवीं पास की ये वैकेंसी है, एक दो हज़ार इक्कीस का बेच है, उसका नोटिफिकेशन ये जारी हुआ है। यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बारे में। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो application will be accepted online form. जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन मोड के आधार पर ही आपका फॉर्म एक्सेप्ट किया जाएगा और 30 नवंबर से आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे। 7 दिसंबर तक आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। वही बात करें एडमिट कार्ड, तो एडमिट कार्ड दोस्तों आपका 19 दिसंबर से लेकर 25 दिसंबर को एडमिट कार्ड भी एग्जाम का जारी कर दिया जाएगा। मतलब बहुत ही जल्द प्रोसेस आपका होने वाला है, बहुत ही स्पीडली आपका प्रोसेस होने वाला है। अगर आपको भी बहुत ही जल्द यहाँ पर सेना में भर्ती होने के इच्छुक हो तो दोस्तों इससे बड़ा नेवी में भर्ती होने का और मौका आपके लिए नहीं आ सकता। सबसे पहले मैं बता देता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कौन कौन सी वैकेंसी आई है। तो दोस्तों ये टेंथ पास की डोमेस्टिक ब्रांच की वैकेंसी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी। जी हाँ दोस्तों, एलिजिबिलिटी की बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के रूप में, तो यहाँ पर अगर आप दसवीं पास हो और दसवीं में आपके 50% मार्क्स बन रहे हैं, चाहे आप कोई से भी राज्य से बिलोंग करते हो, अगर आपके 50 परसेंट मार्क्स है और आप दसवीं पास हो तो इस भर्ती प्रक्रिया में आप शामिल हो सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपकी वैकेंसी कौन कौन सी ट्रेड की है, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको वैकेंसी के बारे में बता देता हूँ। आपकी वैकेंसी की बात करें तो कुक की वैकेंसी है यहाँ पर, उसके साथ ही स्टीवर्ड की वैकेंसी है। और कौन कौन से युवा इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे तो एज क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। अट्ठारह साल से लेकर बाईस वर्ष के सभी युवा इस भर्ती प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। जबकि बात करें तो O S C S T के कैंडिडेट सत्ताईस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, जबकि ओबीसी के कैंडिडेट 18 से लेकर 25 साल तक की अगर एज है तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पहले कि आपकी जो आपको कितना पैसा यहाँ पर अलाउंस के रूप में मिलने वाला है, पे स्केल आपका क्या होगा, क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, ये जानना भी आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पर पे और अलाउंस के बारे में अगर बात करें तो स्टार्टिंग आपका बेसिक पे है वो डीबी का इक्कीस हज़ार सात सौ है। उसके साथ ही यहाँ पर जो आपको अलग से जो अलाउंसेज है, ड्यूटी अलाउंस और अलग से जो डिफेंस के अलाउंसेज होते हैं वो सारे अलाउंसेज आपको मिलने वाले। साथ ही प्रमोशन की बात, जी हाँ दोस्तों ये भी आप जान लीजिएगा, promotion prospected exit up to the rank of प्रधान अधिकारी विथ पे स्केल सैंतालीस हज़ार छः सौ, मतलब आपका प्रमोशन होके यहाँ पर प्रधान अधिकारी तक आप प्रमोट हो सकते हो। बहुत ही अच्छा मौका है दोस्तों। यहाँ पे आपको फ्री राशन मिलेगा, उसके साथ ही पैंतालीस दिन की आपको छुट्टी मिलेगी, जिनमें आठ डे आपका कोजल जो कोजल लीव होगा। उसके साथ में दोस्तों यहाँ पर जो आपको रिटायरमेंट के लिए पेंशन स्कीम भी आपके लिए लागू होगी, कैंटीन फैसिलिटी आपको लागू होगी, ईसीएस का जो मेडिकल फैसिलिटी है वो यहाँ पर आपके लिए लागू होगा। How to apply, कैसे आपको अप्लाई करना होगा, कैसे आपकी भर्ती होगी वो भी मैं बताता हूँ। उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो online W W W join Indian coast guard dot government dot in पे जाकर तीस नवंबर से लेकर सात दिसंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो अगर आप दसवीं पास हो और दसवीं में पचास परसेंट मार्क्स आपके बन रहे। दोस्तों ये नाविक डोमेस्टिक ब्रांच की वैकेंसी है सब। इसके बाद मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जोन वाइज आपका एग्जाम सेंटर होगा। तो यहाँ पर नॉर्थ जोन है, नॉर्थ जोन का सेंटर होगा वो नोएडा है, नॉर्थ ईस्ट जोन का है कोलकाता और भुवनेश्वर है, जबकि ईस्ट जोन का चेन्नई, विशाखापट्टनम है और वेस्ट जोन का मुंबई और कोची, जबकि नॉर्थ वेस्ट जोन का है गांधीनगर में आपका यहाँ पर रिटर्न और फिजिकल प्रक्रिया होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ऑनलाइन मोड के आधार पर ही सारी प्रोसेस आपकी होने वाली है दोस्तों। और उसके अलावा आपका रिटर्न के बाद में आपका सबसे पहले फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, जिसमें आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग करनी होगी, जिसमें आपको सात मिनट का टाइम दिया जाएगा। वही 20 स्क्वेंट लगानी होंगी जिसे उठक बैठक कहते हैं, दस आपको पुशअप्स लगानी होंगी। मतलब फिजिकल में यही सब आपका होने वाला है। फिजिकल में पास होने वाले कैंडिडेट है उनका उसके बाद में मेडिकल टेस्ट होगा और मेडिकल के साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिनमें ये डॉक्यूमेंट आपको तैयार रखना होगा। Three copies of admit card, तीन एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी होनी चाहिए, जीरोक्स कॉपी होनी चाहिए, साथ ही two copies of application form की दो फोटोकॉपी होनी चाहिए। जब आप फॉर्म अप्लाई करो तो इसका एप्लीकेशन का जो प्रिंट आउट है वो अपने पास में आप ज़रूर रखिएगा। साथ ही ओरिजिनल दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए। उसके साथ ही कैंडिडेट के पास में दसवीं की मार्कशीट चाहे कोई से भी राज्य से और कोई से भी बोर्ड से बिलोंग करता हो वो यहाँ पर भर्ती में अप्लाई कर सकता है। साथ ही ओरिजिनल उसके पास में कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही बात करें परमानेंट एड्रेस के लिए उसके पास में डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसे मूल निवास प्रमाण पत्र कहते हैं वो होना चाहिए। साथ में उनके पास में एक आईडी होनी चाहिए और the issues for of all document has to be seven December, सात दिसंबर 2020 को कभी भी आपका एडमिट कार्ड है वो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड इश्यू है वो आपको बता दिया जाएगा। मेडिकल प्रोसेस की बात कर लेते हैं, हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट है वो मिनिमम चेस्ट के साथ ही पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर फुलाव के साथ में होना चाहिए, हायरिंग नॉर्मल होना चाहिए, विजुअल स्टैंडर्ड जो आँख की दक्षता है वो सिक्स बाई थर्टी सिक्स होनी चाहिए, सिक्स बाई थर्टी सिक्स के लगभग आपकी होनी चाहिए, टैटू नहीं होना चाहिए। ये सारी प्रोसेस आपका यहाँ पर होने वाला है और आपकी ट्रेनिंग होगी वो चिल्का में होगी और फाइनल मेडिकल भी आपका चिल्का में ही करवाया जाएगा। तो दोस्तों आपके लिए लंबे समय के बाद में आखिरकार कोस्ट गार्ड का नया रिक्रूटमेंट आ ही गया है, तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा। बहुत ही अच्छी वैकेंसी आपके लिए आई है। अब वैकेंसी मैं यहाँ पर बता देता हूँ इस बार आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी आई है, तो ये भी जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है। यहाँ पर जनरल के लिए बीस वैकेंसी है, जबकि ई डब्ल्यू एस की पाँच वैकेंसी है, ओ बी सी की चौदह वैकेंसी है, एस टी की तीन वैकेंसी है और एस सी की आठ वैकेंसी, कुल मिलाकर पचास वैकेंसी पर आपका रिक्रूटमेंट होने वाला है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।